खबरें आ रही हैं भारत से कि भारत ने एक मिसाइल का टेस्ट किया है और भारत ने रुद्र M2 मिसाइल का सफल परिक्षन किया है मिसाइल को सुखोई 30 MKI से लॉंच किया गया हवा से सता पर मार करने वाली हाइपर सोनिक मिसाइल है एक ऐसी मिसाइल है जो दुश्मन के किसी भी तरह के एसिट यानि हथियार बंकर जहाज विमान आयूट डीपो को उड़ा सकती है रूद्रम 2 इस इंडिया फर्स इंडिजिनिस अंटी रेडियेशन मिसाइल विच इंडिजिनिस ली मैनुफक्च्छर बाइंडिया डीयार डीयो ना मेजर साब आपके इंडिया में एक नियूक्लियर मिजाइल जा है उसको टेस्ट किया गया है और इसे कहा जा रहा है फोर्स मल्टीप्लाय यह जो टेस्ट फाइर किया है इसका नाम है रूद्रा एम टू चाइना इंडिया को ट्रेट कर रहा है चाइना इंडिया को घेरने की कोशिश कर रहा है इंडिया नोशन के अंदर और इंडिया चाइना की वेट नहीं कर रहा कि हमें घेरे इंडिया चाइना को चाइना के घर में खुश के मानना चाहता है दोस्तों खबरें आ रही हैं बारत से के बारत ने एक मिजाइल का टेस्ट किया है और इसे कहा जा रहा है फोर्स मल्टीप्लायर यह जो टेस्ट फायर किया है इसका नाम है रूडरा एम टू जो के एर तो सर्फिस मेजाइल है जो के सू थर्टीवन एम के वन से किया गया है इंडिया की जो डिफेंस रिसर्च और डिवलिप्मेंट और्गनाइजेशन है जैसे डिया डो डिया डी ओ बोला जाता है उसने आज जब के पाकिस्तान ने आपको याद होगा कल तकर तीस मईए को अगले देनी या या तीस मईए को एक और मिजाइल का टेस्ट किया लेकिन इंडिया ने आज का दिन क्यों चुना जब के थोड़े दिनों बाद इलेक्शन आ रहे हैं जब इस तरह के मिजाइल टेस्ट किये जाते हैं तो DRDO सारा कुछ खुद नहीं कर सकता DRDO क DRDO को परमीशन लेनी पड़ती है डिफेंस मिनिस्टर से या प्राइम मिनिस्टर आफिस इसमें इंवाल्व होता है अब ये जो स्कू थर्टीम के वन का जो प्लैटफॉर्म इस्तमाल की है इंडियन एर फोर्स ने ये क्यों किया है और कहा जाता है कि आज ये सुबो साड़ दास दो कि उस वकद मेरा हेला पाकसान में सुबह 11 का टाइम होगा उडिशिया की एक कोस से जो है वो टेस्स किया गया इस पे प्रेस स्टेटमेंट भी जारी की गई है और इसका क्या मकसद है देखें एक तो प्योर्ली जो परफॉर्मंस होती है मिजायल की उसका मकसद एक के टेकनिकल होता है फॉर एक्जामपल जी फ्लाइट डेटा कैप्चर करना ट्रैकिंग इंस्टूमेंट्स को चेक करना एलेक्ट्रो ऑप्टिकल सिस्टम्स को देखना रिडार एंट टेलिमेटरी स्टेशन जो डेपलाइट किये जाते हैं उनको देखना और डिफर्ट लो किया है अब यह जो रूडरा M1 है यह एक इंडिजिनेसली डिवेलप्ट सॉलिड प्रोपैल्ड एर लॉंच्ट मिजाइल है जो के एर टू सर्फिस जिसका रोल है और यह कहते हैं जी कि हम एनमी के एनमी मीन्स पाकस्तान या चाइना टेकनिकली पाकस्तानी क्योंकि एक ची देता हूं आप मसाल के तौर पर प्राइम निस्टर मोधी ने एक प्रोब का इन्वेस्टिगेशन का फैसला किया है कि क्यों इंडि पाकस्तानी लिडर्शिप जो है पाकस्तानी पॉलिटीशन जो है वो राहुल गांधी को प्रेज कर रहे हैं फवाद चौधरी जिनके मैं ने पॉड़कास्ट मी किया मेरे पॉड़कास्ट दे कमर चीमा पॉड़कास्ट पर अगर जाएंगे आप तो आपको फवाद चौधरी का पॉड़कास्ट मिलेगा और मैंने उनी फवाद चौधरी से यही सवाल पूचे अपने पॉड़कास्ट में कि क्यों प्राइम निस उसका जिकर कर देते हैं कि शिजादे को पाकिस्तान से जो है वो सपोर्ट आ रही है क्यों मैंने ये सवाल किये वो मैंने एक काफी 35 मिनिट का पॉस्ट का पॉडकास्ट वबाद चौदरी के साथ दिकामर चीमा पॉडकास्ट में किया है मैं उसका लिंक भी इसमें डाल उन्हों ने आते हैं ट्वीट कर दी और प्राइम मिनिस्टर मोदी ने उस ट्वीट का इंवेस्टिगेशन शुरू करा दी कि राहूल गंदी और अरविंद के जिर्वाल को क्यों सुपोर्ट कर रहे हैं ये क्या चीज़ है सो अब क्वेस्टन लिया आता है अगर एक्वेस नहीं है वो एक पॉलिटीशन है फवाद चौदरी एक ऐसे पॉलिटीशन है जो के है तो इमरान खान की पार्टी के हैं लेकिन उन्होंने पुछ अरसा पहले अपनी इमरान खान की पार्टी भी छोड़ी अच्छा जब वो पार्टी छोड़ी उसके बाद वो पीटीए कभ वो इमरान खान की पार्टी का भी इससा नहीं है और वो चाहते हैं कि हमें जब इमरान खान पावर बाहर आएंगे जेल से तो मुझे दुबारा वो अपनी पार्टी का इससा बनाए ठीक है जी सो यह जो चीज है यह क्या है and then सबसे बड़ी इंपॉर्टन चीज यह है कि पाक को दिखाना हो तो चाइना एलेक्शन जा जाएं अवाम को दिखाना हो तो पाकिस्तान I am sure कि मेरा जो यह पॉइंट है इसमें लॉजिक जरूर है और यह अब लेकिन साथ ही में अगर आप देखें कि एक तरफ यह चीज वह नजर आती है कि प्राइम निस्ट और मोदी जो ह की होगी मतलब कि इंडिया जो है यहां से बैट के यॉरप तक को भी हिट कर सकता है और हम तो कहते हैं कि भई हमारा और इंडिया की दोस्ती हो नहीं सकती हम जो है अच्छे रिलेशन में नहीं आ सकते हैं ट्रस्ट इशू है स्यासी इशू है कश्मीर इशू है बहुत से बढ़ गया है और हमारी टेकनोलिजी इस वक्त कहां खड़ी है क्या हम उनके साथ मिजाइल टू मिजाइल कंपैरिजन नहीं कर सकते हैं जी बिल्कुल ऐसे ही है कि कंपैरिजन तो दूर की बात है बेसिकली इंडिया और पाकिस्तान नजिरादी तोर पे बहुत मुख्लिफ ज हैं तालिबान वगएर और इस तरह के मसले मसाइल दूसरी तरफ इंडिया का प्योर फोकस रहा है के टेकनोलोजी पर हम कैसे अपडेट करें उनको आपको पता है लास्ट मैं भी एक रिपोर्ट पढ़ रहा था कि उनकी वन 10 मिलियन से ज्यादा इंपोर्ट हो चुकिया सिर है या हम कहीं से बाहर से मंगवा लेते हैं चाइना बनाता पर स्टीकर स्टुकर हम अपने लगा बना के रिवर्स रिवर्स एंजिनिंग करके हम वह कुछ कर देते हैं लेकिन हमारे अपना कुछ नहीं है